हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप सबको दूँगी अपनी vadapaav की recipe, जो कि मेरे में पहले से शॉर्ट्स में पड़ा है। कुछ मिर्चें ले, उसको बीच से फाड़ लें और उसको फ्राई करके उसमें काला नमक और नींबू डाल के उसको साइड में कर दें। ये मैं इसको नींबू काला नमक इस पर स्प्रिंकल कर रही हूँ। फिर उसके बाद हम बनाएँगे मूंगफली की चटनी। अब मूंगफली की चटनी बनाने के लिए पहले से रोस्टेड मेरे पास मूंगफली रखी हुई थी तो उसका छिलका उतार देंगे, उसमें नमक और उसमें कुछ कलियाँ लहसुन की आठ से दस और लाल मिर्च पाउडर डालें और फिर उसको ग्राइंड करें। जैसे भी आपको तीखा पसंद है, क्योंकि अगर आप vadapaav बना रहे हैं तो आपको चटनी तो फिर तीखी ही चाहिए होगी, चटपटी। ये मैंने ग्राइंड कर ली मूंगफली की चटनी। अब इसको आप प्रिपेयर करके रख लें। फिर बारी आती है बेसन की चटनी की, ड्राई चटनी की। बहुत ही यमी चटनी बनती है। अब बेसन, दो चम्मच बेसन लें, इसमें मिर्च और नमक अगर आपको लगे तो आप डाल लें और उसके बाद पतला घोल बनाएँ और एक पैन में तेल डाल के इसको फ्राई करना होगा। बिल्कुल एकदम पतला सा घोल रहेगा कि आसानी से स्पून से या जैसे भी आप हाथ से चाहें तो गिरा सकें। बिल्कुल एकदम पतला घोल रहेगा। अब एक पैन में तेल लेंगे, उसको गर्म होने देंगे। उसके बाद उसमें कुछ कलियाँ लहसुन की, जितना भी आपको ज़रूरत हो, आठ से दस, मैंने आठ से दस लिए हैं, और उसको डीप फ्राई करेंगे और उसके बाद उसको निकाल लेंगे। फिर उसके बाद ये बेसन के घोल को बूंद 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 करके हम उसमें डालेंगे और जब ये भी अच्छे से हो जाए, रेड हो जाए, एकदम ब्राउन कलर का हो जाए, फिर हम इसको निकाल लेंगे। इसको निकालने के बाद इसमें भी रेड चिली पाउडर डाल के और नमक डाल के हम इसको भी ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए मैंने सारे निकाल के रख लिए हैं। अब इसमें लहसुन है और अभी इसमें मैं डालूँगी रेड चिली पाउडर और नमक। इसको भी बन के तैयार हो गया। अब मैंने सारी चीज़ें बना के रख ली है। ग्रीन चटनी आपको मेरी लिंक पे, मेरी recipe पे मिल जाएगा शॉर्ट्स में, ये vadapaav. और अब इसको हम बनाते हैं। सबसे पहले vadapaav को सेपरेटेड कर लेंगे, फिर उसके बाद बीच से हाफ कट करेंगे, फिर उस पर ग्रीन चटनी लगाएंगे, मूंगफली वाली चटनी रखेंगे, फिर बेसन वाली चटनी और मिर्ची रख के आप इसको सर्व करिए।
बहुत ही घर बैठे आपको vadapaav खाने को मिलेगा, एकदम यम्मी सा, जो कि आपको बहुत ही पसंद आएगा। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को like करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। आपका एक like हमें बहुत ही मोटिवेट करता है। प्लीज़ मेरे चैनल को like किया करें, क्योंकि जब आप like करते हैं ना तो हमारी वीडियोस और आगे तक जाती हैं। जितना आप like करेंगे उतना हमारी वीडियो आगे जाएंगी। तो प्लीज़ हमारे चैनल को like कर दिया करें और सब्सक्राइब करें, बेल आइकन भी दबाएं ताकि वीडियो आने से पहले आपको पता।